मद्धी परदेश के खरगवन जीले की तहसिल गोगाओं में सारवजनिक सप्लाई की जाने वाली पानी की टंकी की इस्थिती जिन शिन हो चुकी है उसके बाद भी ग्राम पंचायत और पी एच वी विभाग द्वारा उस पर ध्यान नहीं दे कर आम जनों के स्वास्ते के साथ खिलवार किया जा रहा है इस्थानिय रहवासियों ने बताए कि गोगाओं मुमिनपुरा इस्थित नगर में जल सप्लाई होने वाली टंकी की इस्थती लंबे समय से खराब है पानी की टंकी की साफसपाई वर्सुस नहीं की गई है ऐसे ही नगर में जल सप्लाई किया जा रहा है इसके साथ पानी की टंकी खीजा हो चुकी है इसके बाद भी उसको प्योक में लिया जा रहा है वहां रहने वाले नागरिकों ने हमारे समधाता को बताए कि नगर के अधिकान शेत्र में इस टंकी का पानी सप्लाय होता है जो एक और से जुक सी गई है जिसके कारण हमको पानी की टंकी गिरने का भई रहता है हमने पूर्व में उस शेत्र का निरिक्षन भी किया था और संबंदी विभाग को अउगद भी करा था हम पुना इस विशय पर पी एच वी विभाग से चर्चा कर समस्या का हल करवाने का प्रयास करेंगे वैसे भी उस टंकी का पानी नगर के कई इस्थानों पर सप्लाय किया जाता है गोगाओं से इकबाल हकिम की रिपोर्ट सब्सक्राइब और इसकी मरामत भी नहीं है या तो एक तरफ से जूख भी गई है इसका सर्या वगेरा भी दिख रहा है और किस वक्त भी यह गिर सकती है और यहांता हो सकता है या तो इसको दूसरी बनाए जाए या इसकी रिपीरिंग करें जाए क्या ना हम आपका मुहम्मद रफीक कहा रहते हैं मोहिन पूरा कि वह गावा की जो पेजल टेंकी बड़ी टेंकी है जिसका निर्मान पीची वहाग के दौरा खराया गया था और दो लाक लीटर की वह उसकी चंबता है उससे गाव की पेजल ब्यास्ता काप्यात्ता कुजी से पूर्ती होती है उसकी वर्तमान में कंडिशन जीनसीन है और इस समंद्ध में हमने पेज़ी भाग को आउगत करा दिया गया है और उनका गल भी आकर इस लगस्ता को देख चुके हैं आगे की जो कारवे हैं पेज़ी भाग से होना है तो कभी उसका रिएक्ष्ण करा की नहीं आपने है पेज़ी भाग हमने उनको पेज़ी भाग खरगोन को आउगत करा दिया है और उनके द्वारा जो आयत एक बार विजिट कर गयो पेज़ी अब आगे की क्या प्लानिंग है उनकी इस समंद्ध में पेज़ी भाग से ही समं हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइपोन को दबाना बिल्कुल भी ना भुलें